जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल में। आज की वीडियो में हम लेकर आए हैं आपके लिए यहाँ पर हिंदी साहित्य के बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन आंसर। तो वीडियो को पूरा अवश्य देखना है। अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन दबाएं, ऑल पर क्लिक करें ताकि ऑल वीडियो की जानकारी आपके यहाँ तक पहुँचे। ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करना है। आज का अपना फर्स्ट क्वेश्चन है, हरी घास पर क्षण भर शीर्षक काव्य संकलन के रचयिता कौन है? आंसर बनता है तो आप कमेंट में आंसर जरूर बताएं, क्या होगा इसका सही आंसर। तो आपका बिल्कुल सही आंसर होगा अज्ञेय, यानी कि विकल्प नंबर सी आपका यहाँ पर सही आंसर है। बिल्कुल सही राइट आंसर बताया, अज्ञेय आपका राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर 117 क्या पूछा है, असाध्य वीणा कविता के रचनाकार का नाम बताइए। तो क्वेश्चन नंबर 117 है, चार विकल्प भी दिए गए हैं। असाध्य वीणा कविता के रचनाकार पूछा है तो क्वेश्चन नंबर 117 का राइट आंसर आपका यहाँ पर होगा विकल्प नंबर डी, यानी कि अज्ञेय आपका राइट आंसर है। सच्चिदानंद हीरानंद वात्स्यायन अज्ञेय आपका यहाँ पर सही आंसर है। यहाँ पर क्वेश्चन नंबर 118 पूछा है, अज्ञेय की असाध्य वीणा किस प्रकार की काव्य कृति है? एक खंड काव्य है, महाकाव्य है, प्रबंध काव्य है, प्रलंब काव्य, अलंबी कविता है। तो 118 का जो सही आंसर होगा वह क्या है बताइए। 118 का सही आंसर बताना है तो विकल्प नंबर आपका डी राइट आंसर है। प्रलंब काव्य या लंबी कविता आपका यहाँ पर सही आंसर होगा, विकल्प नंबर डी आपका सही आंसर है। अज्ञेय की रचना है, बताइए, कुरुक्षेत्र है या पवनदूत है या हुंकार है, हरी घास पर क्षण भर। ये TGT में 2010-2005 में ये क्वेश्चन पूछा गया, महत्वपूर्ण क्वेश्चन है और सभी के लिए पता है आपका राइट आंसर होगा हरी घास पर क्षण भर अज्ञेय जी की रचना मानी जाती है। तो विकल्प नंबर डी आपका यहाँ पर सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर 120 पूछा है, मुद्रा सागर मुद्रा के लेखक कौन हैं? सागर मुद्रा के लेखक हैं मुक्तिबोध हैं, धर्मवीर भारती हैं, अज्ञेय हैं, गिरिजा कुमार माथुर हैं। तो 120 का आपका जो सही आंसर है वह क्या है, राइट आंसर बताइए। और सागर मुद्रा के लेखक पूछा है तो आपका राइट आंसर होगा अज्ञेय। अज्ञेय आपका सही आंसर है। ये अज्ञेय की रचना है, महत्वपूर्ण रचनाएं मानी जाती हैं। और क्वेश्चन नंबर आपका यहाँ पर पूछा है 121, किस काव्य कृति पर अज्ञेय को ज्ञानपीठ पुरस्कार प्राप्त हुआ था, वह काव्य कृति बताना है, कौन सी वह काव्य कृति है बताइए यहाँ पर। सागर मुद्रा, इत्तलम, कितनी नाम है कितनी बार, आंगन के पार द्वार। तो जिस पर ज्ञानपीठ पुरस्कार प्राप्त हुआ था तो वह है कौन सी, कितनी नाम है कितनी बार, ये जो कृति है अज्ञेय की मानी जाती है, इस पर ज्ञानपीठ पुरस्कार इनको प्राप्त हुआ था अज्ञेय जी को। क्वेश्चन नंबर 122 क्या पूछा है, तो क्वेश्चन नंबर 122 यहाँ पर दिया गया है, देख लेते हैं कि निम्नांकित में से कौन सा काव्य संग्रह अज्ञेय का नहीं है, नहीं है पूछा है। तो क्वेश्चन नंबर आपका 122 है, महत्वपूर्ण है।
और इसका जो सही आंसर है वह है आपका राइट आंसर सी, यानी कि सीढ़ियों पर धूप आपका सही आंसर होगा। विकल्प नंबर आपका सी यहाँ पर सही आंसर है, बिल्कुल सही। विकल्प नंबर सी सीढ़ियों पर धूप काव्य संग्रह रघुवीर सहाय का है। अगला क्वेश्चन क्या पूछा है, तो क्वेश्चन नंबर 123 आपसे यहाँ पर पूछा है, इनमें से एक काव्य संग्रह अज्ञेय का नहीं है, बताइए। आंगन के पार द्वार, धरती, ऐसा कोई घर आपने देखा है या सदा नीरा। तो क्वेश्चन नंबर है अपना यहाँ पर 123 और 123 का राइट आंसर है विकल्प नंबर आपका बी, यानी कि धरती आपका यहाँ पर सही आंसर होगा। धरती आपका राइट आंसर है। 2017 में पूछा है, धरती काव्य संग्रह है त्रिलोचन जी का है और शेष यहाँ पर जो दिए गए हैं वह किसके हैं, ये अज्ञेय के संग काव्य संग्रह माने जाते हैं। लोहे के दीवार के दोनों ओर किसकी कृति है? क्वेश्चन नंबर 24 का राइट आंसर बताना है। लोहे के दीवार के दोनों ओर किसकी कृति मानी जाती है? अज्ञेय, यशपाल, सत्यदेव परिव्राजक या राहुल सांकृत्यायन। 124 का सही आंसर है आपका यशपाल, आपका सही आंसर है। विकल्प नंबर सी आपका यहाँ पर राइट आंसर होगा। यशपाल बिल्कुल सही आंसर बताए। लोहे के दीवार के दोनों ओर ये जो है यात्रा साहित्य माना जाता है, यशपाल इसके लेखक माने जाते हैं। क्वेश्चन नंबर 125 क्या पूछा है, पूंजीपतियों की शोषक वृत्ति को उजागर करने वाले लेखक कौन है? आचार्य चतुरसेन शास्त्री हैं, जयशंकर प्रसाद हैं, यशपाल हैं, पांडवेचन शर्मा उग्र हैं। तो आपका सही आंसर है विकल्प नंबर सी यानी कि यशपाल। यशपाल जो है पूंजीपतियों की शोषक प्रवृत्ति वृत्ति को उजागर करने वाले लेखक माने जाते हैं। तो विकल्प नंबर सी आपका यहाँ पर राइट आंसर होगा। छब्बीसवां क्वेश्चन क्या पूछा है, तो क्वेश्चन नंबर 126 आपका यहाँ पर दिया है, बकरी विलाप किसकी काव्य कृति मानी जाती है? क्वेश्चन नंबर 126 का राइट आंसर बताइए, किसकी काव्य कृति मानी जाती है बकरी विलाप? तो 126 का आपका राइट आंसर होगा यहाँ पर विकल्प नंबर 1 भारतेंदु हरिश्चंद्र। बिल्कुल सही, भारतेंदु हरिश्चंद्र जिन्होंने बताया है उनका सही आंसर है भारतेंदु हरिश्चंद्र जी की काव्य कृति मानी जाती है बकरी विलाप। क्वेश्चन नंबर 127 क्या पूछा है, बंसी और मादल किसका गीत संग्रह है? बंसी और मादल किसका गीत संग्रह माना जाता है? क्वेश्चन नंबर 127 महत्वपूर्ण है और आपका सही आंसर है यहाँ पर ठाकुर प्रसाद सिंह। ठाकुर प्रसाद सिंह आपका यहाँ पर सही आंसर है, बिल्कुल सही। ठाकुर प्रसाद सिंह का ये जो है गीत संग्रह माना जाता है। क्वेश्चन नंबर आपका 128 पूछा है यहाँ पर, नाटक जारी है किस विधा की रचना है? ये उपन्यास माना जाता है, निबंध, नाटक या कविता? तो TGT 2010 में एक क्वेश्चन आपसे पूछा गया था यहाँ पर 2010 में TGT में नाटक जारी है किस विधा की रचना है? तो कविता आपका यहाँ पर सही आंसर होगा, बिल्कुल सही। ये 1972 की कविता विधा की रचना मानी जाती है, एक नाटक जारी, और इसके रचनाकार पूछा जाए तो लीलाधर जगुड़ी इसके रचनाकार माने जाते हैं। क्वेश्चन नंबर 129 पूछा है आपसे यहाँ पर, बलदेव खटिक किसकी कविता है? क्वेश्चन नंबर एक सौ उनतीस का राइट आंसर बताइए। यहाँ पर धूमिल की, बलदेव बंसी की, लीलाधर जगुड़ी की या इनमें से कोई नहीं। क्वेश्चन नंबर एक सौ उनतीस बलदेव खटिक किसकी कविता है? तो आपका यहाँ पर सही आंसर है बिल्कुल सही, विकल्प नंबर आपका बी यहाँ पर सही आंसर होगा, लीलाधर जगुड़ी आपका यहाँ पर सही आंसर है। बलदेव खटिक जो है एक एवं अंतर्देशीय कविताएं बहुत प्रसिद्ध हैं, किसकी? लीलाधर जगुड़ी की। अगला क्वेश्चन यहाँ पर पूछा है, क्या पूछा है? तो यहाँ पर दिया गया है क्वेश्चन नंबर 130 आपका यहाँ पर दिया गया है आपका क्वेश्चन की प्रतिबद्ध कविता के जनक हैं श्याम परमार हैं, प्रभाकर माचवे, अरुण कमल या परमानंद श्रीवास्तव। तो आपका यहाँ पर सही आंसर है प्रतिबद्ध कविता के जनक माने जाते हैं तो कौन माने जाते हैं? तो आपका राइट आंसर है यहाँ पर परमानंद श्रीवास्तव आपका यहाँ पर सही आंसर है। प्रतिबद्ध कविता के जनक परमानंद श्रीवास्तव हैं। और अगला क्वेश्चन क्या माना गया है, यहाँ पर क्या पूछा गया है तो देख लेते हैं। देखिए, जिंदगी मुस्काई की रचनाकार कौन है? जिंदगी मुस्काई किशोरी दास वाजपेयी, बनारसी दास चतुर्वेदी, कन्हैया लाल मिश्र प्रभाकर या राम वृक्ष बेनीपुरी। जिंदगी मुस्काई आपका राइट आंसर होगा, विकल्प नंबर सी यहाँ पर सही आंसर है। कन्हैया लाल मिश्र प्रभाकर आपका सही आंसर यहाँ पर है। इसके रचनाकार हैं कन्हैया लाल मिश्र प्रभाकर, जिंदगी मुस्काई। और प्रभाकर जी जो हैं ये जाने माने निबंधकार माने जाते हैं। और यहाँ पर क्वेश्चन नंबर 132 पूछा है, बाजे पायलिया के घुंघरू के लेखक कौन हैं? बाजे पायलिया के घुंघरू के लेखक कौन है? तो 132 का आपका जो सही आंसर है वह क्या होगा राइट आंसर? तो चार विकल्प भी आपके यहाँ पर दिए गए हैं और 132 का सही आंसर है आपका कन्हैया लाल मिश्र प्रभाकर आपका सही आंसर होगा। कन्हैया लाल मिश्र प्रभाकर आपका सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर 133 क्या पूछा है, जगत सच्चाई सार कविता के रचयिता कौन है? नाथुराम शर्मा है, श्रीधर पाठक हैं, देवी दत्त शुक्ल हैं, इनमें से कोई नहीं है। जगत सच्चाई सार, जगत सच्चाई सार के जो रचयित कविता के रचयिता हैं वह श्रीधर पाठक हैं। कौन है? श्रीधर पाठक। तो विकल्प नंबर आपका यहाँ पर सी राइट आंसर यहाँ पर है। क्वेश्चन नंबर आपका 134 यहाँ पर पूछा गया है, क्या पूछा गया है तो देख लेते हैं। देखिए क्वेश्चन नंबर 134 है, कली कौतुक रूपक के लेखक हैं। 134 का राइट आंसर बताइए क्या होगा सही आंसर। कली कौतुक रूपक के लेखक पूछा है आपसे यहाँ पर, तो विकल्प नंबर आपका बी राइट आंसर है, प्रताप नारायण मिश्र आपका यहाँ पर सही आंसर होगा। कली कौतुक एक रूपक है जिसके जो लेखक माने जाते हैं वह प्रताप नारायण मिश्र हैं और यह उनका जो है एक नाट्य साहित्य माना जाता है कली कौतुक। क्वेश्चन नंबर आपका 135 पूछा है, रविंद्र कविता कानन के लेखक कौन है? रविंद्र कविता कानन के लेखक आपसे यहाँ पर पूछा है। चार विकल्प दिए गए हैं। क्वेश्चन नंबर 135 है, और आपका राइट आंसर है रविंद्र कविता कानन के जो लेखक हैं निराला हैं। कौन है? निराला, यानी कि विकल्प नंबर ये आपका यहाँ पर सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर 136 पूछा है, हृदय का मधुभार काव्य रचना है किसकी है? ये काव्य रचना शुक्ल की, पंत प्रसाद या निराला। हृदय का मधुभार ये काव्य रचना किसकी मानी जाती है? महत्वपूर्ण है और आपका यहाँ पर सही आंसर यहाँ पर होगा विकल्प नंबर एक, यानी कि शुक्ल आपका यहाँ पर सही आंसर है। हृदय का मधुभार आचार्य रामचंद्र शुक्ल द्वारा लिखी काव्य रचना मानी जाती है। इसमें प्रकृति का मनोहारी चित्रण हुआ है, किसमें? हृदय का मधुभार में। क्वेश्चन नंबर आपका एक सौ सैंतीस क्या पूछा है, रसमीमांसा नामक आलोचना पुस्तिका के लेखक कौन है? क्वेश्चन नंबर एक सौ सैंतीस का आंसर बताइए यहाँ पर। तो रसमीमांसा नामक आलोचना पुस्तिका के लेखक पूछा है नगेंद्र हैं, रामचंद्र शुक्ल हैं, नामवर सिंह हैं या रामविलास शर्मा हैं। तो आपका सैंतीस का सही आंसर है यहाँ पर सी, यानी कि रामचंद्र शुक्ल आपका राइट आंसर होगा। बिल्कुल सही, रामचंद्र शुक्ल आपका राइट आंसर है। रसमीमांसा के लेखक माने जाते हैं। तुलसी जायसी की ग्रंथ ग्रंथावलियां, भ्रमर गीतसार, हिंदी साहित्य का इतिहास, चिंतामणि इत्यादि जो है रामचंद्र शुक्ल जी की अन्य कृतियां मानी जाती हैं। क्वेश्चन नंबर एक सौ अड़तीस क्या पूछा है, तो एक सौ अड़तीसवां क्वेश्चन आपका यहाँ पर दिया गया है, निम्नलिखित में से किस आलोचक ग्रंथ के लेखक नाम सही नहीं है? तो इससे आलोचना ग्रंथ के लेखक का नाम सही नहीं है, यहाँ पर आपको बताना है क्वेश्चन नंबर अड़तीस में। तो क्या होगा सही आंसर? चार विकल्प दिए गए हैं आपके यहाँ पर। क्वेश्चन नंबर अड़तीस है और जो सही नहीं है रसमीमांसा हजारी प्रसाद द्विवेदी, ये जो है आपका यहाँ पर सही आंसर होगा। विकल्प नंबर एक आपका यहाँ पर सही आंसर है। देखिए साहित्य के प्रमुख सैद्धांतिक चिंतक आचार्य शुक्ल जी द्वारा उन्नीस सौ उनतालीस में रसमीमांसा लिखी गई और उन्नीस सौ उनचास में प्रकाशित हुई थी। तो रसमीमांसा रामचंद्र शुक्ल जी द्वारा लिखित प्रकाशित हुई है, ये हजारी प्रसाद द्विवेदी की नहीं है ये ग्रंथ। तो विकल्प नंबर आपका यहाँ पर ये जो है राइट आंसर होगा। समीक्षात्मक कृति आलोचना का पक्ष के लेखक कौन है? एक सौ उनतालीस का आंसर बताना है। समीक्षात्मक कृति मानी जाती है आलोचना का पक्ष और इसके लेखक हैं रमेश चंद्र साहे। रमेश चंद्र साहे आपका यहाँ पर सही आंसर है। रमेश चंद्र साहे पद्मश्री, रमेश चंद्र साहे ने हिंदी साहित्य की गद्य और पद्य दोनों विधाओं में लिखा है पद्मश्री इन्होंने। और इनकी अन्य रचनाओं की बात करें, गोबर गणेश, किस्सा गुलाम, पूर्वा पर आखिरी दिन इनके जो है उपन्यास माने जाते हैं। कहानी संग्रह की बात करें, जंगल में आग, मोहल्ले का रावण, मानपत्र, थिएटर इनकी कहानी संग्रह माने जाते हैं। क्वेश्चन नंबर एक सौ चालीस पूछा, इनमें से कौन सा समूह है आचार्य रामचंद्र शुक्ल की रचनाओं को दर्शाता है? वह समूह बताना है कौन सा वह समूह है जो रामचंद्र जी की, जो रामचंद्र शुक्ल जी की जो रचनाएं हैं उनको दर्शाता है। तो आपका सही आंसर है यहाँ पर बी, यानी कि हिंदी साहित्य का इतिहास, चिंतामणि, रसमीमांसा, त्रिवेणी, ये जो है आपका सही आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर एक इकतालीस पूछा है, बोलगा से गंगा किसकी रचना है? तो क्वेश्चन नंबर 141 का आंसर बताइए। श्याम सुंदर दास या राहुल सांकृत्यायन, सरदारपुर से हैं डॉक्टर नगेंद्र। वोल्गा से गंगा राहुल सांकृत्यायन जी की जो है महत्वपूर्ण रचना मानी जाती है। TGT में पूछा गया है ये 2010 में। महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, वोल्गा से गंगा राहुल सांकृत्यायन की महत्वपूर्ण रचना है। अगला क्वेश्चन क्या पूछा है, तो क्वेश्चन नंबर आपका यहाँ पर बयालीस यहाँ पर दिया गया है। क्वेश्चन नंबर 142 स्त्री विमर्श पर आधारित औरत की बोली कृति की रचनाकार कौन है? अनीता भारती हैं, महुआ मांझी हैं या फिर गीता श्री या कावेरी। क्वेश्चन नंबर 142 का आंसर बताइए। स्त्री विमर्श पर आधारित औरत की बोली कृति की रचनाकार पूछा है। 2015 में क्वेश्चन पूछा गया था और गीता श्री आपका यहाँ पर विकल्प नंबर बी राइट आंसर यहाँ पर होगा। क्वेश्चन नंबर 143 पूछा गया है, वह सफर था कि मुकाम था कृति की लेखिका कौन है? वह सफर था कि मुकाम था कृति की लेखिका पूछा है 143 में आपसे, और 143 का आपका जो सही आंसर है वह आपका राइट आंसर विकल्प नंबर एक यानी कि मैत्रेय पुष्पा आपका यहाँ पर सही आंसर होगा। मैत्रेय पुष्पा इसकी लेखिका मानी जाती हैं, ये वह सफर था कि मुकाम था। क्वेश्चन नंबर 144 पूछा श्रृंखला की कड़ियाँ की मुख्य वस्तु है, मुख्य वस्तु क्या है? श्रृंखला की कड़ियाँ की मुख्य वस्तु पूछा है 144 में, तो आपका यहाँ पर सही आंसर है विकल्प नंबर डी यानी कि स्त्री विमर्श आपका सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर 145 आपसे पूछा हिंदी साहित्य के इतिहास ग्रंथ हिंदी साहित्य विमर्श के लेखक हैं, हिंदी साहित्य विमर्श के लेखक बताना है। और क्वेश्चन नंबर है 145 और 145 का राइट आंसर आपका यहाँ पर जो होगा हिंदी साहित्य का विमर्श के लेखक कौन है, तो पदम लाल पुन्ना लाल बख्शी यानी कि विकल्प नंबर डी आपका यहाँ पर सही आंसर है। ये क्वेश्चन महत्वपूर्ण है, TGT 2005-2010 में ये क्वेश्चन पूछा गया है। तो इस प्रकार अपने यहाँ पर बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन कंप्लीट हुए। कैसा लगा ये वीडियो कमेंट में जरूर बताएं। आज की वीडियो में बस इतना ही। सभी लोग वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और जो चैनल पर पहली बार आए हैं तो वह चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन दबाएं, ऑल पर क्लिक करें ताकि ऑल वीडियो की जानकारी आपके यहाँ तक सबसे पहले पहुंचे। ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को लाइक करें और शेयर करें। तो आज की वीडियो में बस इतना ही। सभी के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।